दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आठ ऐसे Stocks बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है मार्च के मंथ के लिए। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं आठ Stocks की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा यहाँ पे इन्होंने क्या क्या चीज़ें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यू से अनाउंस करी हैं। साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स क्या होने वाली हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है एंड कहीं पर भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं आठ Stocks के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से आठ Stocks जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है मार्च के महीने के लिए। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है कैस्ट्रॉल लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 120 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया 3.50 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ मे की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फोर्थ ऑफ मे से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है क्रिसिल लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 3144 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया ट्वेंटी थ्री रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है three sixty one VAM limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस one thousand eight hundred and twenty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करी हैं। stock bonus अनाउंस किया वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक दो Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं कंपनी ने साथ ही साथ में स्टॉक split भी अनाउंस कर दिया वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दो Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगर हम इन दोनों रेशियोज को साथ में कंबाइन कर दे तो अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक होगा तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल चार Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। And stock bonus and split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेकंड ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके bonus और split का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सेकंड ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Ujjivan small finance bank. Company का करंट स्टॉक प्राइस 27 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है Dividend के पर्पज से एंड जो डेट होने वाली है बोर्ड मीटिंग की वो फर्स्ट ऑफ मार्च की होने वाली है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली आपको इस स्टॉक में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। एंड अगर ये स्टॉक आप लोगों की वॉच लिस्ट के अंदर में ऑलरेडी एडेड होगा तो आप इसे सही टाइम पे परचेस कर पाओगे, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, बल्कि शॉर्ट टर्म के अंदर में स्टॉक में जो भी रैली आएगी उसका भी बेनिफिट यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Hinduja global solutions limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 1316 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया two point five zero rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सिक्स्थ ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है केपी एनर्जी लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 364 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक split अनाउंस किया वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दो Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो टेंथ ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक split का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि टेंथ ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है डीआईसी इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 377 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया टू रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फिफ्टींथ ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फिफ्टींथ ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है जयंत इंफ्राटेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 333 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको दो Stocks एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक तीन Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है फर्स्ट ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फर्स्ट ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही, यही आठ Stocks थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया था मार्च के मंथ के लिए। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनोमीडिया के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.